हेलो फैंस स्वागत आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल धावन स्टडी पॉइंट के अंतर और दोस्तों जैसा के आपको पता है आपका ऐसे सीजियल तो इस वीडियो को शेयर कर सकते हो ताकि जो स्टुएंट जिनको इसकी नीड है वो इसको इसका लाव उठा सके तो आज हमारा टोपिक रहेगा वो रहेगा बैंकिंग के उपर आज मैं आपको यह बताऊंगा कि बैंक पर अगर कोई बी ऐसे आए सिर्फ मैं आपको यह एंप डियो में जैसे मैं आको पता है किर्षी के बारे में कैसा पॉसक问 उसी के अंदर चैंज करके लखना है ठीक है यहांपर गल्फ पहले था किर्सी का तो यहां पर क्या था एक कॉमन चीज़ थी यहां पर है यहां पर बैंक के वाँ पर किर्सी थी तो हम लोग सिर्प पर पढ़ रहे हैं तो बैंक पर कैसा भी नीमंद आजाए हमें क्या क्या का को मैं अधर बता दूंगा ठीके दोस्तों तो आप देखिए इस चैनल पर आपके लिए सबको सारा कंटेंट फ्री रहेगा चाहे आपको सारा मेटरी आपको प्रोइड कर आ सके आपको खुद पढ़ाऊंगा और गारेंटेड उससे बाहर आपका कुछ नहीं जाएगा तो शुरू करते हमारी वीडियो को देखिए हमारा टोपी आज बेंकिंग सिस्टम का बढ़ता हुआ एंपिए वे उसके समाधान ठीक है अब कुछ इस्ट्विण को डाउट होगा है सर एंपिए क्या होता है तो पहले तो हम लोग लिखते हैं एंपिए की फिलफॉम एंपिए फिलफॉम क्यों होती है नौन परफॉर्मि करेंट तो हम क्यों क्यों निदेर हैं लोग प्रियम्ल यानि उसका क्या इंद्र सकते हैं भाड़तीय अर्थष्टा ऑस्टाबकी रीडि की हड्डी सेवा प्रदाता छेत्र का प्रवुख भागीदार भारतिय बैंकिंग तंत्र लगातार सुर्कियों में है ठीक है दुर्भाग से यह सुर्किया नकारात्मक है जो की अर्थवरस्ता के लिए चिंता जनक हैं तो हमने याप पर आपको बता दिया कि हम लोग किसकी बात कर रहे हैं हम बैंक के लिए बात कर रहे हैं यानि कि बैंकिंग की जो अर्थवरस्ता है बैंकिंग जो इस्टम प्रिशन चल रहा है आपका उसके अंदर मतलब यह एक तरसे माली जी भारतिय अर्थवरस्ता की क्या है रीट की हड़ी है बैक बोन है यानिकि अगर यह खतम हो जाए तो हम ने अनेक प्रमुक चुनोतों में सबसे महतून चुनोती है बढ़ता हुआ एंप यह वैसे तो बैंकिंग के अंदर बहुत सारी चुनोती है लेकिन सबसे बड़ी जो अर्थवरस्ता पर इस्टम इफेक्ट डाल रहे है वह क्या है बढ़ता हुआ एंप अभी एंप अभी पता लग जाएगा फुल फो मैंने बता दी इसका मतलब भी अभी आने वाला है अब ध्यान रखना लेकिन उससे पहले मां को बता रहा हुँ कि यह जो मैंने आप लाइन लिखे ने यह वाली यह वाली ठीक है भारती अर्थता की रेड़ की हड़ी वैस सेवा प्रदादा च देखिए आप सभी को पता है कि 200 वड़ के ऐसे आता है 200 मैं आपको मैं 1500 वड़ तो मैं ऐसे बता दूँगा आपको को बिक पर कि देट वर तो आपको रटे होँगा आपको कैसे एक तो उसकी प्रिस्तावना उसकी कमिया उसकी लाव और लास्ट में जो आए निसक्रस निका अगर हमें पास 90 दिन तक उसका मूलधन और ब्याज हमारे पास नहीं आता है तो वो होता है वह जो पैसा अब का अंदर क्या हो जाता है थीक है याई कि नौन परफॉर्मिंग असेट्स के गूरूप में क्या जाता है थीक है तो इससे क्या होता है आप तो सभी को पता है अगर एक्जमपल देखें तो हमारे जो विजय माला जी हैं ठीक है नेरव मोदी ही है तो मускu इतना सब्सक्राइए इसरत बाहर जाएगा मतलब लेकी टो कि एनपी को सामानित है इस्टेंडर्ड डाउट फूल एम लोस असेस्ट में वर्गी क्यात्प किया जाता है देखिए एनपी को जो एम लोग तीन भागों में डिवाइड कर सकते हैं ठीक है यह आपको रट लेना है ताकि एक्जमिन को लगे कि हाँ बंदेवो उसके बारे मे प्रिद्या करो ठीक है उसके बाद आपने लिखा यह इस्टेंडर्स इस पर लोग डाउट फुल और लोस असेस्ट ऐसे आप लोग क्या कर देखिए उसको हम पर थे हाँ ठीक है तो भारत में बढ़ते हुए NPA के अनेक कारण है जैसे एकुसल, संचालन व्यवस्ता, परीसंपत्ती प्रबंदन कोशल में कमी, जरूरी कानूनी उपयों की कमी, सरकारी नीतियों की गलत अनुपालना, स्वेच्छा पूर्ण डिफॉल्टर्स की बढ़ती संक्या कमजोर, मुल्यांकन प्रिणाली, प्रात्मिक छेतर को बाद्दिकारे रिड़ अपूर्ती, इनके साथ साथ गलत प्रोजेक्ट का चायान, एवन व्यवसाय का एस सफल होना भी इसका एक कारण है, अब इन लाइन का मतलब क्या है, वह मैं आपको एक बार समझा देता हूँ ठीक है, तो देखिए, NPA के बहुत सारे कारण हो सकते हैं, शिर्फ लोन लेके भाग जा नहीं, यह इसका कारण नहीं होता है, इसके अलावे भी कौन-कौन से कारण होते हैं, देखिए तो, एक कुसल संचालन रस्ता, यानि कि किसी बैंक के अंदर उसकी संचालन रस्ता जो ठीक है, तो देखिए, तो आगे क्या है, परिस संपत्ति प्रबंदन कोशल में कमी, जरूरी कानूनी उपायों की कमी यानिकी, हमारे जो कानून है, उसके अंदर क्या है, थोड़ी बहुत क्या होगी, कमी होगी, उसके बारे में, ठीक है, सरकार नीतियों की गलत अनुपाल ठीक है, सवेचा पूर्टफ रसकी बढ़ती संख्या, यानि की हमारे जी डीफोल्टर से है, यानि की वो लॉन ले लें लेते हैं, लेकों चुका नहीं पाते हैं, तो क्यों दिफोल्टर सोते हैं, उनकी बढ़ती संक्या, कम जोर मुल्यांकर प्रणा लिए यानि कि जब प्रातनी छेतर ने किसी छेतर जो है उसके बाद ने इन सब के साथ साथ गलत प्रोजेक्ट का चैर एवं वैसाए का सफल होना भी इसका कारण है आगे देखिए बढ़ते हुए एनपे से बैंकों में पूंजी की कमी के कारण ब्याज दरों में व्रद्दी एवं साख की अनुपालना होने से वियापार वानीज उद्योक चोपट होता तो है साथ में होता है यहां पर क्या आएगा कौम आएगा साथ ही प्रियोजन साथ ही प्रियोजना संचलन के लिए आर्थिक कटनाई भी मैसुस होती है इसका मतलब क्या देखिए बढ़ते हुए एनपी से बैंकों में क्या होता है जेखिए जैसे विजयमालला निर्व मूदी यह पैसे लेगे भाग के तो बैंक में क्यों होगी पै आएगा ताकि वो पैसा और एक्टर ले सके ठीक है और साख की अनुपानला होने से व्यापार वानिच हैने कि जब उसकी देखिए अगर उसका कोई पैसे लेगे चला गया तो वो क्या करेगा अधिक रिंड लेगा उससे तो उसकी क्या होती है इस बैंक से तो लोन लेके च अधिक स्वायत बना कर उसके कार्य छेत्र में व्रद्धी करने से एंपी समश्या के समधान में एक विस्तरत रोड मैप तियार करके एंपीय को स्रेणी वार विवाजित करना चाहिए एवं उचित कानू एवं मुल्याकन बना ली द्वारा इसके समधान के गहन प्रयास करन लेकर सुध्रण बैंकिंग के साथ आर्थिक पुने निर्मार की कारिया को आगे बढ़ाया जा सकता है अब जैसे मैंने इस एस में आपको करवाया ठीक है अब देखिए इस ऐसे में लिखने मुझे बहुत टाइम लगता है फिर फूरा बोर्ट पर उतारता हूं बहुत मैं आपको यह सिकार हूं जैसे देखिए जैसे इसकी प्रस्तावन ओगई ठीक है यह तो जब भी नया ऐसा है तो शर्फ आपका यह वाला डेटा चेंज होता है लेकिन इसके अंदर भी जैसे आपकी जो कमिया थी ठीक है जैसे एक कुशन संचार नगस्ता परी संपत्ति जैसे किसी योजन होती है तो कमी हुई अच्छा हुई तो यह सारे के सारे ऐसे में क्यों होती है आपके कोमन होती है तो मैं आप से ही क्या रहा हूं कि 200 वर्ड में से आपको सोचना महां पर कम पड़े क्योंकि टाइम अपका एक घंटे होता है आदी घंटे में लेट रटके जाने महां पर आप ऐसे बिल्कुल बिन प्रेपिशन होगे जाओंगे आपका पैंड भी नहीं चलेगा आप सोचने रोगे और आपको सोचने में इतना टाम लग ज का सिर्फ पूर्स रहेगा थिग और फिर हमने वारे में इसके बारेसे समाधान भी आपके होतें समफ्या और समधान आगर किसी टॉपिक से बैंकि इसे डेखिए इसके रोकने के लिए जाए को अधिक स्वायत बनाकर उसकी कारी चेतर रद्धी करने से एन पी की समझ्टा के समधान से विश्तरत रोड में उत्यार करके एन पीज़ाद करना चाहिए उचित कानून मुल्यागन प्रणाली इसके समधान के गहन प्रयास करने चाहिए पताईए जैसे इसमें था ना आपको कौन कौन से पॉयंट है वो आपको कैसे कैसे आपको रटके जाने हैं कि प्रिस्तान में हो घबागा रटके है घांदर चैनल लेक muchís पर उसको आप ताइम मैस्ट नहीं हो हो डीकर तो यह अद हमारा इसे था और आई हो पको यह पसंद मैं होगा अगर पसंद आ वो लाइक कर देना और चैनल को आप लोग सब्सक्राइब जरूर कर देना ताकि जितने लोग जुलेंगे उतना ही मुझे बढ़ाने मजा आएगा ठीक है दोस्तों तो मिलते है अगले वीडियो में जब तक के लिए बाइबाइब के थेंक्स फॉर वॉच्छ